Hello guys, welcome back to our new video. And आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Baby Parrot को क्या खिलाने से उसकी डेथ हो सकती है। सो, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कुछ जो टॉक्सिक फूड होते हैं बेबी पैरोट्स के लिए। सो, क्लियरली इस वीडियो में मैं आप लोगों को समझाऊंगा। सो प्लीज़ आप लोग एंड तक वीडियो पे बने रहे। एंड आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करके आप लोग चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे ऐसी वीडियो आप लोगों को मिलती रहे। एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share कर ताकि आगे भी birds owner and parrots owner के पास ये वीडियो पहुँच सके और वो भी ये वीडियो देख सके एंड वो भी अपने Baby Parrot का केयर कर सके। सो चलिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना देर हुए। एंड गाइज उससे पहले आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि मैं कोई सेलर नहीं हूँ। यदि मेरे से कोई Baby Parrot खोजता है तो प्लीज़ मैं उन लोगों को बता देता हूँ कि मैं कोई सेलर नहीं हूँ। सो प्लीज़ मेरे से कोई भी Baby Parrot ना खोजे। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। सो देखिए गाइज, सबसे पहले मैं बताता हूँ, हमें अपने Baby Parrot को कभी भी घर का खाना नहीं खिलाना है। एंड घर का खाना खिलाने से भी Baby Parrot की जान चली जा सकती है। एंड इस Baby Parrot की हालत बहुत ज़्यादा नाजुक थी तो इसका तो डेथ हो गया। एंड आगे मैं बताऊंगा कि इसको इसका रीज़न क्या था कि ये किस लिए मरा। सो, घर का खाना आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं देना है गाइस। घर का खाना में जैसे कि रोटी हो गया, दाल हो गया, चावल हो गया, सब्जी हो गया, जो हम खाते हैं वो हमें अपने बर्ड्स को नहीं खिलाना है। क्योंकि देखिए बर्ड्स के लिए अलग खाना होता है और हमारे लिए अलग खाना होता है। ह्यूमन जो खाना होता है वो बर्ड्स को नहीं दिया जाता है। एंड आप लोग जो ग्रीन वेजिटेबल्स होता है वो आप लोग दे सकते हो, बट Baby Parrot को आप लोगों को जब तक वो थ्री मंथ का ना हो जाए तब तक आप वेजिटेबल ना दे, क्योंकि वो सेल्फ पे तब नहीं आता है। एंड आप उसको पेस्ट करके खिला सकते हैं। बट आप लोग यदि घर में उसको मतलब जैसे बनाते हो, सब्जी बनाते हो, उसको यदि आप उसको यदि खिलाते हो तो Baby Parrot के लिए हानिकारक है। फर्स्ट ये। सेकंड है गाइस सेरेलैक्स। तो सेरेलैक्स भी आप लोगों को अपने Baby Parrot को कभी भी नहीं खिलाना है गाइस। सेरेलैक्स में मिल्क होता है, शुगर होता है और ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती है जिससे खाने से आपके Baby Parrot की तबीयत ख़राब हो सकती है और उसके बाद उसकी जान भी चली जा सकती है। ये हो गया गाइस। थर्ड हो गया गाइस चना दाल। तो चना दाल भी आप लोगों को अपने Baby Parrot को नहीं खिलाना है। चना दाल खिलाने से भी आपके Baby Parrot की जान चली जा सकती है। चना दाल क्या गाइस, कोई सा भी दाल आप लोगों को अपने Baby Parrot को नहीं खिलाना है, क्योंकि कोई सा भी दाल में देखिए सब दाल में पॉलिश क्या होता है, जो मार्केट में दाल बन के आता है वो उसमें बहुत सारे केमिकल मिक्स होते हैं। तो इससे क्या होता है कि Baby Parrot के क्रॉप में वो जम जाता है एंड वो डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, उसके बाद उसकी डेथ हो जाती है। नेक्स्ट हो गया गाइस बेसन और आटा। तो ये Baby Parrot का जो हालत है वो यही खाने से हुआ है। बेसन और आटा कभी भी अपने बेबी बर्ड को ना खिलाए, क्योंकि ये सब भी खिलाने से आपके Baby Parrot की जान चली जा सकती है। इस इन दोनों की दोनों जो आप लोगों को ये दो बेबी जो दिख रहे हैं ये दोनों के दोनों मर चुके हैं। एंड ये इसीलिए मरे हैं क्योंकि इसका ओनर जो है उन्हें गलत फूड खिलाता था और मैंने बताया उसको कि ये नहीं खिलाना है, फिर वो बाद में वैसे भी वो माना नहीं, तो फिर बाद में इसकी डेथ हो गई।
एंड आप लोगों को ये गलतियां नहीं करनी है गाइस कि आप लोग ये सब यदि खिलाते हो तो प्लीज़ आप लोग अवॉइड करें। एंड मैं आप लोगों को बताता हूँ कि क्या खिलाना है। एंड मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई है कि क्या Baby Parrot के लिए सही होता है और क्या नहीं होता है। सो उन वीडियोस को आप जाके देख सकते हो। आप हैंड फीडिंग फार्मूला खरीद सकते हो, वो बेस्ट होता है। एंड यदि ये भी आप मतलब अफोर्ड नहीं कर सकते हो तो आप लोग नॉर्मली जो चना का सत्तू आता है आप उसको लिक्विड फॉर्म में ये करके आप उसको खिला सकते हैं, बट उससे सब न्यूट्रिशन Baby Parrot को नहीं मिलेगा। तो ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप लोग ए नाइनटीन हो गया या पेट्स लैब का हैंड फीडिंग फार्मूला हो गया, ये सब आप अपने बेबी बर्ड को खिलाएं। सो देखिए मैंने जो बताया आप लोगों को यही थी कुछ टॉक्सिक फूड जो आप लोगों को नहीं खिलाना है गाइज। एंड ऐसे बहुत सारे टॉक्सिक फूड और भी है, उसके मतलब डिटेल में मैंने वीडियो बनाया था, आप लोग जाके देख सकते हो। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Bye bye guys.